नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में भूकंप चक्रधरपुर और जमशेदपुर में महसूस हुए झटके। झारखंड में कई जगहों पर भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। सरायकेला खरसावां जिले में भूकंप के झटके शनिवार की सुबह नौ बजकर बीस मिनट पर महसूस किए गए। झटका आते ही लोगों में दहशत व्याप्त हो गई है। लोग अपने अपने घरों से बाहर निकलने लगे हैं। मौसम विभाग के अनुसार रिक्टर पैमाने पर तीव्रता तीन पॉइंट छः आंकी गई है, जो जमीन के पाँच किलोमीटर गहराई में था। भूकंप देशांतर की ओर पचासी पॉइंट पाँच नौ पूर्व व अक्षांश तेईस पॉइंट जीरो पाँच उत्तर की ओर रही। इसका केंद्र खरसावां के तेरह किलोमीटर दूर खूंटी क्षेत्र की ओर बताया गया। ललित चौधरी ने बताया है कि वह घर पर बैठे थे कि अचानक कंपन शुरू हो गया। घर में रखे बर्तन से आवाज आने लगी। करीब 10 से 11 सेकंड के भूकंप ने ही लोगों ने दहशत डाल दिया है। ज़्यादातर लोग यह समझ ही नहीं पाए कि अचानक यह क्या होने लगा। इससे पहले कि लोग कुछ समझ पाते, भूकंप आकर भी चला गया। पूरी धरती डोल रही थी। बेड में सोए लोग और कुर्सी में बैठे लोग भी अचानक से ही डोलने लगे। गढ़वा में पीएम मोदी के आगमन को लेकर एसपीजी ने किया निरीक्षण। झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 4 नवंबर को झारखंड आ रहे हैं। पीएम गढ़वा की धरती से चुनावी बिगुल फूकेंगे। इसको लेकर भाजपा से लेकर जिला प्रशासन तक अपने अपने तैयारी में लगे हुए हैं। गढ़वा शहर के चेतना विशाल मैदान में 4 नवंबर को पीएम मोदी की सभा होगी। वे लगभग साढ़े ग्यारह बजे मैदान में पहुंचेंगे और लगभग एक घंटे तक यहां रुकेंगे। इसको लेकर तैयारी जोर शोर से शुरू हो गई है। सभा स्थल पर सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था की गई है। सभा स्थल पर बड़े बड़े हैंगर लगाए जा रहे हैं ताकि जो भीड़ उमड़ेगी उसमें आ सके। वहीं सभा स्थल से कुछ दूरी पर अस्थायी हेलीपैड का निर्माण कराया जा रहा है। पूरे सभा स्थल को बल्ली के सहारे घेरा जा रहा है। एसपीजी की टीम गढ़वा पहुंचकर सभा स्थल के हर ओर नजर रखे हुए हैं। तीर धनुष पर वोट डाले और Hemant Soren को मुख्यमंत्री बनाए कल्पना सोरेन। झारखंड की बहन बेटियां सशक्त हो और आगे बढ़े, यह भाजपा को कतई मंजूर नहीं है। भाजपा की राजनीति ने हमारे राज्य की महिला विकास योजनाओं को ठहराव लाने में डालने का काम किया है। भाजपा के कारण ही पूरे पाँच महीने तक विकास काम ठप था। उक्त बातें मुख्यमंत्री Hemant Soren की धर्मपत्नी सह झामुमो के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन ने सरायकेला विधानसभा क्षेत्र के छोटा कुनाबेड़ा फुटबॉल मैदान में आयोजित चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कही है। उन्होंने झामुमो प्रत्याशी गणेश महाली के पक्ष में मतदान कर फिर से Hemant Soren को मुख्यमंत्री बनाने की अपील की। श्रीमती सोरेन ने कहा है कि भाजपा की साजिश के तहत पूरे पाँच महीने तक हमारे नेता Hemant Soren को जेल में रहना पड़ा। झारखंड की बहन बेटियों के सपनों को वो वक्त गंवाना पड़ा जो उन्हें पाँच महीने पहले ही मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के रूप में मिल सकता था। मौके पर जिला अध्यक्ष डॉक्टर शिवेंदु महतो भी उपस्थित थे।
Jharkhand के दूसरे चरण में एक ट्रांसजेंडर और पचपन महिला समेत 528 प्रत्याशी। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के दूसरे चरण में एक ट्रांसजेंडर, पचपन महिला और चार सौ बहत्तर पुरुष समेत कुल 528 प्रत्याशी हैं। इनमें मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय पार्टियों से कुल तिहत्तर उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। बता दें, मान्यता प्राप्त Jharkhand की राज्य स्तरीय पार्टियों से कुल 28 प्रत्याशी तोल ठोक रहे हैं। वहीं मान्यता प्राप्त दूसरे राज्यों की राज्य स्तरीय पार्टी ने चौंतीस प्रत्याशी और 136 प्रत्याशी पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों से हैं और सर्वाधिक निर्दलीय प्रत्याशियों की संख्या दो सौ सत्तावन है। इस चरण में 20 नवंबर को मतदान होगा। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि दूसरे चरण के विधानसभा चुनाव को लेकर नाम वापसी की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। इसके बाद अड़तीस विधानसभा क्षेत्रों के लिए कुल पाँच सौ अट्ठाईस उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। पुरुष उम्मीदवारों की संख्या चार सौ बहत्तर है, महिला उम्मीदवार पचपन और एक प्रत्याशी ट्रांसजेंडर है। भाजपा की घोषणा 500 में गैस सिलेंडर। Jharkhand में अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो लोगों को पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर मिलेंगे। Jharkhand प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने यह घोषणा की है। विधानसभा चुनाव के पहले उन्होंने कई और बड़ी घोषणाएँ की है। उन्होंने कहा है कि भाजपा सरकार बनने के बाद दो लाख सतासी हजार लोगों को सरकारी नौकरी दी जाएगी। बाबूलाल मरांडी धनबाद जिले के बाघमारा में भाजपा प्रत्याशी शत्रुघ्न महतो के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने जनता से अपील की है कि वे प्रदेश में भाजपा की सरकार बनाए। उन्होंने पार्टी के प्रमुख संकल्पों के बारे में आम जनों को बताया है। बाबूलाल मरांडी ने आश्वासन दिया है कि भाजपा सरकार बनने पर Jharkhand के लोगों को पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर उपलब्ध कराया जाएगा। इतना ही नहीं, साल में दो बार पर्व त्यौहार के मौके पर मुफ्त में सिलेंडर भी दिए जाएँगे। बीजेपी की सरकार बनते ही दो लाख सतासी हजार युवाओं को सरकारी नौकरी। भाजपा की सरकार बनने पर Jharkhand के दो लाख सतासी हजार युवाओं को सरकारी नौकरी मिलेगी। एक साल के भीतर ही एक लाख रिक्त पदों को भरा जाएगा। वहीं अगले पाँच साल में सभी दो लाख सतासी हजार पदों पर नियुक्ति हो जाएगी। बाबूलाल मरांडी ने यह भी आश्वासन दिया है कि प्राइवेट सेक्टर में पाँच लाख रोजगार के अवसर भी सृजन किए जाएँगे। बता दें, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने रोजगार भत्ता देने का भी वादा किया है। कहा है कि बीए और एमए पास युवकों को दो साल तक प्रति माह दो हजार रुपये भत्ता मिलेगा ताकि वे आत्मनिर्भर बन सके। उन्होंने कहा है कि पीएम मोदी ने गरीबों, किसानों, मजदूरों और गाँव में रहने वालों के प्रति संवेदनशीलता का परिचय दिया है। उन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना के जरिए गरीबों को आवास उपलब्ध कराए तो आयुष्मान भारत योजना से पाँच लाख तक के इलाज की सुविधा भी उपलब्ध करवाई है। हर व्यक्ति को राशन भी उपलब्ध कराया गया है। Jharkhand में तेरह हजार छह सौ चौंतीस लाइसेंसी आर्म्स हुए जमा। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर तेरह हजार छह सौ चौंतीस लाइसेंसी आर्म्स जमा कराए गए हैं। वहीं तेरह सौ चौवन लाइसेंसी धारियों को आवेदन के बाद जमा करने से छूट दी गई है। राज्य में सोलह हजार छह सौ छियानवे लाइसेंसी हथियार हैं। वहीं आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू होने के बाद से अब तक कुल एक सौ पैंतीस पॉइंट सात ज़ीरो करोड़ की अवैध सामग्री और कैश की जब्ती की गई है। आदर्श चुनाव आचार संहिता उल्लंघन के मामले में अब तक कुल 24 प्राथमिकी भी दर्ज की जा चुकी है। उन पर नियमानुसार कार्रवाई की प्रक्रिया जारी है। वे शनिवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता कर रहे थे। सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि चुनाव आयोग निष्पक्ष, स्वतंत्र और भय रहित मतदान को लेकर लगातार चौकसी बरत रहा है। इसी के तहत Jharkhand के लाइसेंसी हथियारों को जमा कराने की प्रक्रिया चल रही है। Jharkhand की नई चीफ सेक्रेटरी अलका तिवारी जनहित में करेंगी काम। उन्नीस सौ अठासी बैच की सीनियर आईएएस अफसर अलका तिवारी ने शनिवार को Jharkhand के मुख्य सचिव का पदभार ग्रहण कर लिया है। वे Jharkhand की तीसरी महिला मुख्य सचिव हैं। इनसे पहले लक्ष्मी सिंह और राजबाला वर्मा राज्य की मुख्य सचिव रह चुकी हैं। बता दें, पदभार ग्रहण कर अलका तिवारी ने कहा है कि जनहित में काम करना उनकी प्राथमिकता होगी। पदभार ग्रहण करने पर डीजीपी अजय कुमार सिंह समेत अन्य अधिकारियों ने मुलाकात कर उन्हें बधाई दी है। नए मुख्य सचिव अलका तिवारी ने कहा है कि Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 को लेकर फ़िलहाल राज्य में मॉडल कोड ऑफ़ कंडक्ट लागू है, इसलिए मुख्य सचिव के पद पर रहकर प्राथमिकता बताना उचित नहीं है। जैसे ही नई सरकार का गठन हो जाता है, जनहित में काम करना ही उनकी प्राथमिकता होगी। पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा है कि जैसे ही राज्य में नई सरकार का गठन हो जाएगा, वह नई सरकार की योजनाओं की प्राथमिकता के अनुसार काम करेंगी। सीएम हेमंत ने कहा, भाजपा के लिए Jharkhand दुधारू गाय। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि भाजपा Jharkhand को दुधारू गाय समझती है, दूध निकाल लेती है पर खाने के लिए चारा नहीं देती। उन्होंने कहा है कि भाजपा पूंजीपतियों की पार्टी है। इस चुनाव में एक ओर गरीब, मजदूर और किसान है, वहीं दूसरी ओर धनवान और पूंजीपतियों की जमात है। सीएम शनिवार को खूंटी ज़िले के तोरपा स्थित तपकारा हाई स्कूल मैदान में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। Hemant Soren ने कहा है कि भाजपा ने चुनाव प्रचार में हवाई जहाज़, हेलीकॉप्टर और कई राज्यों के मुख्यमंत्री को लगाया है। इनको रोकने के लिए अकेले Hemant Soren खड़ा है। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में विकास का काम तेज़ी से हो रहा था, इससे घबराकर समय से पहले ही चुनाव कराया जा रहा है। Jharkhand में हिंदुओं की आबादी घटी हिमंता। असम के मुख्यमंत्री सह भाजपा के चुनाव सह प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा ने कहा है कि Jharkhand में संथाल से लेकर पलामू तक जनसंख्या में व्यापक बदलाव हुआ है। घुसपैठियों की वजह से राज्य में हिंदुओं की आबादी घटती गई, जबकि मुस्लिम लगातार बढ़ रहे हैं। ऐसे में हिंदुओं को एकजुट होना होगा। जब हिंदू एकजुट हो जाए तो सब कुछ कर सकता है। हिंदू एक रहेगा तो भारत विश्व गुरु भी बनेगा और सनातन संस्कृति भी बचेगी। हिमंता शनिवार को पलामू ज़िले के नीलांबर पीताम्बर में भाजपा प्रत्याशी कुशवाहा शशिभूषण मेहता के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। हिमंता ने कहा है कि Hemant Soren ने 35 करोड़ रुपए का मालिक किसी हिंदू को नहीं, इरफान अंसारी और आलमगीर आलम जैसे लोगों को बनाया। यह समझने के काफ़ी है कि Jharkhand सरकार सनातन की नहीं है। उन्होंने कहा है कि मैंने जब हुसैनाबाद का नाम बदलने की बात कही तब मुझ पर केस लाद दिया गया है।
पीएम मोदी कल चाईबासा, गढ़वा और 10 को रांची, बोकारो में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand में भाजपा प्रत्याशियों के लिए चुनावी जनसभा का आगाज 4 नवंबर को चाईबासा और गढ़वा में दो जनसभाओं से करेंगे। इसके बाद वे 10 नवंबर को रांची और बोकारो में भी जनसभा को संबोधित करेंगे। भाजपा के चुनाव प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा के मुताबिक इन सभी सभाओं में जिले के सभी विधानसभा के प्रत्याशी मौजूद रहेंगे। बता दें, प्रधानमंत्री का तीसरा दौरा 15 नवंबर को भी होगा। उस दिन वे संताल परगना में पार्टी प्रत्याशियों के लिए जनसभा को संबोधित करेंगे। चाईबासा की सभा के लिए पीएम टाटा कॉलेज मैदान में दिन के एक बजे हेलीकॉप्टर से उतरेंगे। सुरक्षा के मद्देनजर एसपीजी की टीम ने शुक्रवार को ही टाटा कॉलेज मैदान में अपने कब्जे में ले लिया था। इधर 10 नवंबर को बोकारो के चंदन कियारी में होने वाली जनसभा के जरिए प्रधानमंत्री चंदन कियारी समेत धनबाद और बोकारो की सात विधानसभा क्षेत्रों की जनता को साधेंगे। अमित शाह आज भाजपा का घोषणा पत्र जारी करेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह Jharkhand विस चुनाव को लेकर रविवार को रांची में भाजपा का घोषणा पत्र जारी करेंगे। घोषणा पत्र को भाजपा ने संकल्प पत्र नाम दिया है। जानकारी के मुताबिक भाजपा के पंच प्रण के बाद 25 बड़ी घोषणाएँ होंगी। इसके साथ ही 150 संकल्प भी होंगे। भाजपा अपने संकल्प पत्र में राज्य में सरकार बनने पर 300 यूनिट बिजली फ्री देने, राज्य में बुजुर्गों को तीन हजार रुपये मासिक पेंशन देने जैसी बड़ी घोषणाओं को शामिल कर सकती है। वहीं संकल्प पत्र जारी किए जाने के दौरान बाबूलाल मरांडी, शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा आदि मौजूद रहेंगे। झारखंडियों का बकाया एक पॉइंट तीन छह लाख करोड़ लौटा दे सीएम हेमंत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के Jharkhand दौरे से पहले मुख्यमंत्री Hemant Soren ने खुला पत्र लिखा है। उन्होंने यह पत्र प्रधानमंत्री के नाम लिखा है, जिसे शनिवार को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर सार्वजनिक किया गया। सीएम ने लिखा है कि गृह मंत्री शनिवार को और प्रधानमंत्री सोमवार को Jharkhand आ रहे हैं। फिर उनसे क्रमबद्ध प्रार्थना करता हूं कि झारखंडियों का बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए लौटा दे। Jharkhand एवं झारखंडियों के विकास के लिए यह राशि अत्यंत ही आवश्यक है। मुख्यमंत्री ने इसके लिए भाजपा के साथ ही खासकर सांसदों से भी अपील की है कि वे बकाया राशि को दिलाने में मदद करें। इंडिया में छतरपुर विश्रामपुर पर बातचीत जारी। Jharkhand विधानसभा चुनाव में सभी सीटों से प्रत्याशी तय हो चुके हैं, लेकिन छतरपुर और विश्रामपुर सीट पर अभी भी रास्ता निकालने की बात इंडिया गठबंधन कर रहा है। इंडिया के घटक दलों की ओर से शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में झामुमो के महासचिव विनोद पांडे ने कहा है कि राजधनवार से झामुमो और माले ने प्रत्याशी उतारे हैं। इस सीट पर दोनों में दोस्ताना संघर्ष होगा। वहीं छतरपुर और विश्रामपुर से कांग्रेस व राजद ने प्रत्याशी दिए हैं। दोनों के बीच अभी भी इस पर बातचीत चल रही है और एक दो दिनों में फैसला हो जाएगा। उन्होंने कहा है कि इन दोनों सीटों पर फ्रेंडली लाइट रोकने की कोशिश की जा रही है। माले नेता शिवेंदु सेन ने कहा है कि गठबंधन के घटक दलों में एकजुटता है। दोस्ताना संघर्ष के बाद भी अन्य सीटों पर पूरी मुस्तैदी से चुनाव लड़ रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस मीडिया विभाग के चेयरमैन सतीश पाल मुंजानी भी मौजूद थे।
जमशेदपुर में हाफ मैराथन 24 नवंबर को टाटा स्टील की ओर से जमशेदपुर हाफ मैराथन 24 नवंबर को आयोजित किया जाएगा। रन फॉर फिटनेस और रन फॉर फन थीम पर इसका आयोजन किया जाएगा। पहली बार है जब जमशेदपुर इक्कीस किलोमीटर हाफ मैराथन का आयोजन हो रहा है। इससे पहले दो, पाँच और दस किलोमीटर का मैराथन हो चुका है। आयोजकों ने इस बार कई और बदलाव किए हैं। इस वर्ष दो किलोमीटर की परिवार मैत्रीपूर्ण और गैर प्रतिस्पर्धी दौड़ अनंत रन का आयोजन भी किया जाएगा। अनंत रन सभी वर्ग के प्रतियोगिताओं के लिए होगी। इसके अलावा पाँच किलोमीटर और दस किलोमीटर की दौड़ का आयोजन भी होगा। कॉर्पोरेट सर्विसेज के वाइस प्रेसिडेंट चाणक्य चौधरी ने बताया है कि फिट फैमिली श्रेणी में जहां एक परिवार में न्यूनतम चार सदस्य बच्चे और माता-पिता शामिल होंगे, वहां प्रतियोगितों को दस प्रतिशत छूट मिलेगी। इसके अलावा फिट श्रेणी में यदि किसी समूह में न्यूनतम 20 व्यक्ति कॉर्पोरेट क्लब या संस्थाओं में शामिल होते हैं तो उन्हें पंद्रह प्रतिशत की छूट दी जाएगी। Jharkhand में बढ़ा ध्वनि प्रदूषण। पूरा शहर गुरुवार को दिवाली के जश्न में डूबा था। उसी दौरान Jharkhand state pollution control board शहर के चार विभिन्न जोन में पटाखों की आवाज़ और प्रदूषण का स्तर माप रहा था। बोर्ड ने पहले ही पटाखे फोड़ने को लेकर दिशा निर्देश भी जारी किया था। बता दें 125 डेसिबल से अधिक आवाज़ वाले पटाखे नहीं फोड़े जाने की अपील की थी। शहर में निर्देशों का जमकर उल्लंघन हुआ है। सर्वे रिपोर्ट के अनुसार दिवाली की रात शांत क्षेत्र घोषित ओल्ड हाई कोर्ट डोरंडा में शाम छः से सात बजे के बीच नब्बे पॉइंट छः डेसिबल तक शोर रहा, यह सर्वाधिक था। रांची एयरपोर्ट को चौथी बार उड़ाने की मिली धमकी। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची को चौथी बार बम से उड़ाने की धमकी मिली है। 28 अक्टूबर को दिन के करीब तीन बजे एक्स हैंडल पर धमकी भरा पोस्ट मिला है, जिसमें विस्तारा के विमान को उड़ाने की धमकी मिली है। इससे पहले 22 अक्टूबर और 25 सितंबर 2024 को भी धमकी मिली थी। इस पूर्व मई में भी धमकी मिली थी। इसके बाद देश की सुरक्षा एजेंसियों ने बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर वीवीआईपी मूवमेंट को लेकर अलर्ट जारी किया है और कहा है कि एयरपोर्ट और भारतीय मौसम विज्ञान विभाग कार्यालय की सुरक्षा को खतरा है। एयरपोर्ट टर्मिनल भवन के सामने से मौसम विभाग कार्यालय तक सड़क के दोनों ओर अवैध पार्किंग और अप्रिय घटना का कारण बन सकती है। सड़क किनारे अवैध पार्किंग की वजह से वीवीआईपी मूवमेंट असुरक्षित हो सकता है। धन्यवाद।